जानी मानी लिकर कंपनी pernod ricard, पता नहीं कितनी जानी मानी, मैंने मेरे को नहीं पता, <laughs> नुपुर को पता। नुपुर जानी मानी है?
हाँ, नुपुर गोपाल।
हाँ सर, काफ़ी बढ़िया है।
अच्छा, नुपुर बोली तो जानी मानी है। और नुपुर के मुताबिक इनका जो पॉपुलर brand है Imperial Blue, ये बेचने की तैयारी कर रहे हैं। इस पूरी खबर को समझिए जहाँ नुपुर से ही बताएं क्या है पूरा मामला, क्या है पूरी खबर और क्या पड़ेगा इसका असर।
बिल्कुल सर, यूएसएल पर असर पड़ सकता है यहाँ पर, क्योंकि उनके जो प्रोडक्ट्स है और ये Imperial Blue है ये सेम सेगमेंट में आते हैं। हालांकि pernod ricard जो आप बोल रहे थे जानी मानी कंपनी है सर, और नहीं विस्की है सर,
सॉफ्ट ड्रिंक है क्या Imperial Blue? अच्छा ओके, अच्छा अच्छा ओके, हाँ।
विस्की। <laughs>
विस्की है और पॉपुलर brand है इसलिए क्योंकि ये प्रीमियम कैटेगरी में नहीं आती है, थोड़ी कम प्रीमियम कैटेगरी में आती है। अब उनका फोकस कंपनी का प्रीमियमाइजेशन स्टोरी प्ले आउट करने पर है इंडिया में, इसकी वजह से इस पर्टिकुलर brand को बेचने की तैयारी कंपनी कर रही है। गोल्डमैन सैक्स को यहाँ पे अपॉइंट किया है, बायर की तलाश यहाँ पर हो रही है। और इम्पॉर्टेंट बात यह कि ये तीसरी brand है, जो थर्ड मार्केट शेयर जिसके पास है वो इसी brand के पास फिलहाल है यहाँ पर। इसके अलावा इसके नंबर्स देखें तो Imperial Blue में करीबन 3000 करोड़ की रेवेन्यू की थी पिछले साल। जो डील की वैल्यू सामने निकल कर आ रही है वो 5000 करोड़ के आसपास की निकल कर आ रही है। 1.5 टाइम्स प्राइस टू सेल्स यहाँ पर दिया जा रहा है। अब बात यही है कि अगर ये इसकी जो वॉल्यूम ग्रोथ है पिछले कुछ सालों में सिर्फ 2 से 3% रही थी, इतना मुनाफा इस पर्टिकुलर brand ने परनॉइड को नहीं बना के दिया था पिछले 2-3 सालों में, जिसकी वजह से वो एग्जिट लेना चाहते हैं इस पर्टिकुलर brand से और अपनी प्रीमियमाइजेशन स्टोरी प्ले आउट करना चाहते हैं। अब यही है कि इसे जो खरीदेगा अगर उसने इसका मार्केट शेयर बढ़ाया तो यूएसएल के लिए नेगेटिव होता हुआ नजर आएगा। हालांकि ये तीसरे नंबर पर है, यूएसएल के जो दोनों ब्रांड्स हैं वो टॉप 2 ब्रांड्स हैं, मैकडॉनल्ड्स और दूसरे जो कंपनी के ब्रांड्स हैं वो प्रीमियम कैटेगरी में आते हैं। हालांकि ये थोड़ा कम प्रीमियम कैटेगरी में आता है, लेकिन अगर इसने मार्केट शेयर गेन करना शुरू किया आफ्टर इस ट्रांजैक्शन के बाद तो यूएसएल के लिए थोड़ा नेगेटिव हो सकता है। अगर टर्न अराउंड नहीं हुआ तो यूएसएल के लिए काफ़ी पॉजिटिव होगा।